Hello everyone, welcome back to my channel again. मैं हूं निधि। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप परफेक्ट तरीके से net wali saree, हैवी साड़ी कैसे पहन सकते हो। आज की इस वीडियो में आप देखोगे। और ये वाला मेकअप लुक भी मैंने क्रिएट किया है इस साड़ी के ऊपर। अगर आप लोग देखना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप लोग प्लीज़ एक बार चेकआउट कर लेना। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये नेट हैवी बॉर्डर वाली साड़ी है और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से अगर आपको पहननी है, अगर पहनी साड़ी नहीं आती है तो आज की इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। कुछ टिप्स ट्रिक्स बताऊंगी जिससे आप नेट वाली हैवी साड़ी बहुत ही इजीली पहन पाओगे। तो let's get started. So guys, यहाँ पे देख सकते हो मैंने थोड़ी सी साड़ी आगे से मोड़ दी है यहाँ पे इस तरीके से। उसके बाद मैं इसको डक कर लूँगी। ऐसा मैंने इसलिए किया है क्योंकि जो बॉर्डर है ना लेस वाली, वो मेरे पीछे पैर पे पूरा आए, नहीं तो ऐसा क्या होता है ना कई बार नीचे नहीं आता है बॉर्डर, बहुत ख़राब लगता है। कितनी सी कितनी महंगी साड़ी आप पहन लो ना, अगर पूरा बॉर्डर कवर नहीं होना नीचे तो वो बहुत ज़्यादा ख़राब दिखता है। सो अभी आप देखोगे कैसे मैं बता रही हूँ। और आपको बिल्कुल अच्छे से डक करना है इसको और एकदम टाइट करके इस तरीके से साड़ी पहननी है, ऐसा नहीं कि लूज़ लूज़ होना चाहिए। अभी आप यहाँ पे देख ही रहे हो मैं किस तरीके से कर रही हूँ, बिल्कुल सेम आपको इसी तरीके से करना है। उसके बाद ये हो गया। उसके बाद हम चलेंगे आंचल की तरफ। आंचल से आपको इसी तरह भी नॉर्मल बस ऐसे करके इसको रख लेना है। आपको लेंथ कितनी चाहिए वो आपको देख लेना है तभी। उसके बाद ये इसको ऐसे ही आपको छोड़ देना है। इसका काम हम बाद में करेंगे, तो पहले हम हम लोग अपना कोची करेंगे। हमारे इधर कोची बोला जाता है, प्लेट्स भी बोल सकते हो आप लोग इसको। और ये बहुत हैवी साड़ी, थोड़ी दिक्कत हो रही थी, तो आप लोग इसको इस तरह के गले पे ले सकते हो, इससे बहुत इजी हो जाएगा। और आप देख सकते हो बिल्कुल यहाँ पर से आपको हैंड से अपने इस तरीके से कर लेना है, प्लेट्स बना लेनी है अच्छे से। सो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि मैं किस तरीके से कर रही हूँ। बिल्कुल एकदम आराम से आपको प्लेट्स बनानी है, कोई बड़ा छोटा नहीं होना चाहिए। अभी मैं बाद में इसको एडजस्ट कर लूँगी फिर से एक बार अच्छे से, क्योंकि आपकी अगर प्लेट्स साड़ी की अच्छी होगी ना तभी साड़ी आपकी खूबसूरत दिखेगी। आप अगर सस्ती से सस्ती भी साड़ी पहनो ना और अगर आप उसको अच्छे से पहनो ना, आपका तरीका अच्छा हो पहनने का, तो आप बहुत ज़्यादा स्टाइलिश और खूबसूरत दिखोगे। और कई बार ऐसा होता है ना, आप कितनी सी कितनी महंगी साड़ी भी ले लो, अगर आपको उसको पहनने का तरीका सही मालूम नहीं है ना, अगर आपने लूज़ लूज़ तरीके से पहन लिया, कूची सही से नहीं हुआ ना, तो वो बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है। तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आपको कैसे स्टाइलिश दिखना है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे कोची कर लूँगी। और आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा कोची मेरा सब बाहर है, ऐसे नहीं करना कि आपको सब एक साथ पूरा समेट लेना है, नहीं तो वो बिल्कुल ही बेकार लगेगा। कोच जो आपकी जो वो प्लेट्स होगी ना, उसका लुक अच्छा नहीं आएगा, नीचे से एकदम एक जैसा आएगा।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो कि मैं यहाँ पे किस तरीके से कर रही हूँ। बिल्कुल इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको करने में, बट अच्छे से होगा। और यहाँ पे आपको एक सेफ्टी पिन भी लगा लेना है। अभी मैं अभी आपको लगाऊंगी ताकि एक प्लेट जो है ना हमारी अच्छी सी बनी रहे, टिकाऊ रहे। <laughs> So that's why. So guys, यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी अच्छी सी प्लेट आई है मेरे, यहाँ पे आप देख ही रहे हो, एकदम बहुत अच्छा सा एक घना सा लुक आया है। और आप देख सकते हो कमर के साइड में कितना अच्छा सा हुआ है। यहाँ पे आपको थोड़ा थोड़ा सा नेट लग रहा होगा, तो अभी आप देख सकते हो मैं किस तरीके से उसको अंदर कर रही हूँ। तो ये कुछ टिप्स है, अगर आप इस तरीके से इसको अंदर कर लोगे ना तो आपका एक जैसा लगेगा, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा साड़ी जो आप पहनोगे ना। तो आपको ये सब टिप्स वगैरह ज़रूर फॉलो करना है, इससे आप काफ़ी अच्छे आसान तरीके से साड़ी पहन पाओगे। आप देख सकते हो मैंने कोची को थोड़ा थोड़ा सा प्लेट जो है ना एक से एक बाहर, एक के ऊपर एक बाहर ऐसे करके निकाल रखा है। यहाँ पे मैं सेफ्टी पिन यूज़ कर रही हूँ, अंदर की तरफ से हमेशा सेफ्टी पिन लगाएं। और आपको यहाँ पे मैं एक पल्लू लगा के दिखा रही हूँ। वैसे जो net wali saree होती है ना वो एक पल्लू ही अच्छी लगती है, क्योंकि उसमें साड़ी में आधा वर्क होता है, आधा वर्क नहीं होता है। तो अगर आप ऐसे पहन लोगे तो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, फिर भी अच्छा लगता है, बट अगर आप इस तरीके से लोगे ना साड़ी को तो वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर रॉयल लुक देगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। सो यहाँ पे भी आप देख ही सकते हो। और अभी मैं आपको प्लेट्स भी करके दिखा देती हूँ कि किस तरीके से आपको प्लेट्स करना है। आप इस तरीके से एक एक प्लेट्स को उठा सकते हो। ये net wali saree है, हैवी बॉर्डर वाली साड़ी है, तो इसको करने में आपको अकेले थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, तो आप किसी का सपोर्ट भी ले सकते हो पिन वगैरह लगाने में। अब मैं दूसरे तरीके से आपको प्लेट्स करना बता रही हूँ। जैसे मैंने नीचे की प्लेट्स की थी कोची की, तो उसी तरीके में सेम यहाँ ऊपर वाली भी कर रही हूँ। तो इस तरीके से थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है आपको खुद से। सो, यहाँ पे आप फ्रेंड्स देख सकते हो कितनी अच्छी से प्लेट मेरी हो चुकी है और बिल्कुल एकदम फिटिंग की हुई है और कितनी ज़्यादा सुंदर भी लग रही है। और अब यहाँ पे आप पिन अप कर सकते हो और कितना अच्छा लग रहा है साड़ी। तो ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप सस्ते से सस्ते साड़ी को कितना अच्छा लुक दिखाओ, कैसे दिखाओ। ऐसा नहीं है कि महंगे साड़ी ही अच्छे लगेंगे, अगर आप सस्ते साड़ी को भी अच्छे फिटिंग तरीके से पहनते हो ना तो वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और ये है पूरा आप देख सकते हैं लुक साड़ी की ओरिजिनल पिक। मैं पहले फ्रंट कैमरा से कर रही थी, अब ये बैक कैमरा का सूट है, तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, कितना अच्छा हैवी वर्क है, आप यहाँ पे खुद ही देख सकते हो। और अगर आपको फ्रेंड्स ये वाली साड़ी बाय करनी है तो इसकी भी मैं वीडियो बना दूँगी। सो गाइज़ ये था मेरा आज का वीडियो, I hope आप लोगों को पसंद आया हो। सो, मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then bye, thank you so much for watching.